बीजक कथा के इस क्रम में आज हम सभी चर्चा करेंगे रमैनी 21 इसमें साहिब ने कहा है बहुत दुख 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 की खानी तब बची हो जब राम ही जानी राम ही जानी युक्ति जो चलई युक्ति हुते भंदा नहीं परई युक्ति चला संसारा निश्चे कहा न मानु हमारा कनक कामिनी घोर पटोरा संपति बहुत रहे दिन थोरा थोरी संपति गौब औराई धर्म राय की खबरी न पाई देख त्रास मुख गौब कुम हिलाई अम्रित धोखे गौब इस्खाई मैं सिर्जों मैं मारों मैं जारों मैं खाऊं जल्थल महियां रमी रहों मोर निरंजन्नाओं साहव ने इसका सिर्षक में दिया है राम के ग्यान से ही दुखों से छुटका रहा है बहुत दुख दुख की खानी यह संसार यह देह बहुत दुख की खानी है खानी का अर्थ ही होता है उसका स्रोत जहां से वह उत्पन होता है जैसे तमाम प्रकार के बाहर धातू जमीन से निकलते हैं तो कहीं कह देते हैं यह कोईले की खान है यह सोने का खान है, हीरे का खान है इसी तरह साहव कहते हैं यहां दुख की खानी है और वो क्या है वो हम सब का यह मनुश्य शरीर है, संसार है, यह दुख की खानी है अन्यत्र सद्गुरु कबीर ने कहा भी है तन धर सुखिया काहुन देखा जो देखा सो दुखिया कि जो कोई भी शरीर धारन किया उसे सुखी नहीं देखा गया सरीर धारन करने के बाद आदमी के जीवन में किसी न किसी प्रकार दुख रहता ही रहता है तो सवाल यह उठता है, क्या ध्यान साधन करके गुरु का भजन करके दुखों से मुक्ति पाई जा सकती है जो सरीर के दुख है या पुर्व करमों के जो दुख है संतों ने कहा है कई बार वे दुख पुर्णतया मिठते नहीं है लेकिन गुरु ग्यान से सत्संग से होता इतना है कि हमारा मन इतना मजबूत हो जाता है और हम इस भाती स्वयम को संसार एवं संसारिक्ता से अलग कर लेते हैं फिर वे दुख रहते तो हैं लेकिन वो हमें छू नहीं पाते हैं उन्हीं बीच में हम रह करके फिर हम उससे प्रवावित नहीं होते हैं जैसे बारिस हो रही हो और हम रेनकोट पहन कर निकल जाएं तो बरसात हो तो रही है और हम बारिस में खड़े तो हैं लेकिन बारिस का असर हम पर नहीं होता इसी तरह गुरु ज्यान का सुरक्षा कवच जब हमें मिल जाता है भक्ति की सुरक्षा कवच जब हमें मिल जाता है तो बाहरी जो भी दुख है वो हमें असपर्स नहीं कर पाते रहते तो वो हैं समस्याएं तो रहेंगे परतिकूलताएं भी रहेंगे जीवन में विशम परिष्थितियां भी रहेगी लेकिन हम इतने मजबूत हो जाते हैं ज्यान के द्वारा, ध्यान के द्वारा, साधना तप के द्वारा कि फिर वे दुख हमारे लिए तिनके के समान है और हम दुख का ही द्रष्टा बन जाते हैं दुख हमें दुख ही तभी तक करता है जब हम दुख को अपने भीतर मानते हैं जब दुख और स्वयम को हम एक ही मान लेते हैं लेकिन जैसे ही हम दुख को परतिकूलताओं को देखना जान लेते हैं उसका द्रश्टा मान लेते हैं फिर हम उसमें नहीं होते हैं फिर दुख से अलग होते हैं जैसे आप नदी किनारे खड़े हों और नदी की धारा बह रही है अगर आप धारा में कूद गए तब तो धारा के साथ बहते चले जाएंगे लेकिन किनारे खड़े होकर अगर धारा को देख रहे हैं तो धारा तो बहती चली जाएगी आप उसमें नहीं बहेंगे आप उसका द्रस्टा हो गए, इसी तरह हमारे जीवन में जो दुख बह रहे हैं, जो परतिकूलताओं की धारा बह रही है, जैसे ही हम उसका द्रस्टा होते हैं, तो दुख की धारा धीरे-धीरे निकल जाती है, वो रुकती नहीं है, जीवन में कोई भी चीज़ अस्थाई नहीं दुख भी आते हैं तो चला जाता है सुख आता है चला जाता है रुकता बिल्कुल भी नहीं लेकिन जब हम दुख के समय पूरा मन पूरा चित उसी में लगा देते हैं फिर दुख ठहर जाता है फिर वो हमें दुखी करता है इसलिए किसी संत ने कहा था कि एक ही सुत्रियाद रखना कि ये भी नहीं रहेगा जो कुछ भी जीवन में आ जाए इतना समझ लो ये नहीं रहेगा ये नहीं रहेगा धीरे धीरे पता चलेगा कि जो कुछ भी बाहर से मिला है वो सब चला जाएगा अगर सुख हमें किसी बाहर की वस्तु से मिल रहा है तो इतना ही समझ लीजिए कि वो भी अस्थाई नहीं है दुख हमें कहीं बाहर से मिल रहा है तो भी अस्थाई नहीं है इसलिए संतों ने कहा दुख में दुखी मत होईए, सुख में इतना सुखी मत होईए कि आंकार आ जाए और दुख में इतना दुखी मत होईए कि आप तूट जाए दोनों अवस्थाओं में सम रहिए दृष्टा बनके रहिए तो सहेव ने कहा बहुत दुख दुख की खानी या संसार या शरीर बहुत दुख की खानी है जिधर देखो दुख ही दुख है पीड़ा ही पीड़ा है कस्ट ही कस्ट है कोई आदमी कहता ही नहीं मैं सुखी हूँ और किसी को तत्चन कुछ धन मिल जाए आदमी कहता है मैं बड़ा सुखी हूँ लेकिन क्या धन में सुख है? अगर धन में सुख होता तो बड़े-बड़े धन पती नींद की गोलिया ना खाते नींद ऐसे ही आ जाते लेकिन जितने बड़े-बड़े धन पती हैं आप देखेंगे बड़े-बड़े रोग उनहीं को लगते हैं जो साधारन लोग हैं, मजदूरी करने वाले, किसानी करने वाले उनको रोग भी छोटे छोटे लगते हैं जितने सामर्थ, जितना सामर्थ उसी तरह का रोग और जिनके पास पैसा जादा है आप देखिए कि वो बड़े-बड़े अस्पतालों में भरती होते हैं सामान ने आदमी आसपास के सहरों में और जादा हुआ तो देश की राजधानी में जाके इलाज करा लेता है लेकिन जो धनपती हैं, करोड़पती, अरबपती हैं, उनका इलाज भी देश में नहीं होता एक साधरन सी समस्या भी आई तो बड़े अस्पताल में जाएंगे या विदेश के अस्पताल में जाएंगे नींद भी नहीं आती, साधरन आदमी एक कंबल विछा के चटाई विछा के भी सो लेता है लेकिन बड़े बड़े धनपती, डनलप के गदे पर भी करवटे बदलते हैं एक साधरन आदमी नमक रोटी खा के भी आनंदित रहता है बड़े बड़े धनपती, मेवा, मिष्ठान, मलाई, दुनिया भर के चीज़ें खा के भी रोगी बना रहता साहिब कहते हैं साधनों में सुख भी नहीं है साधनों में सुख बिल्कुल भी नहीं है अगर आप संसार के साधन की और जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि कदम कदम पर दुख है वहाँ कोई सांती, कोई संदोश ने जितने साधन आप इकठे करते चले जाएं आपको लगेगा थोड़ा और इकठा कर ले साधनों में त्रिप्ती भी नहीं है सुख भी नहीं है संतोश भी नहीं है अगर आपने एक घर बना लिया अब मन में होगा, गाउं में तो बना लिया अब थोड़ा सहर में बन जाए तो अच्छा होता पास के सहर में आपने बना लिया तो मन में होगा कि थोड़ा राज की राजधानी में भी हो जाए तो कितना अच्छा हो और फिर तृष्णा यहीं थोड़े रुकती है राज्य की राजधानी से फिर देश की राजधानी और तमाम बड़े-बड़े सहरों में और इतना कहीं हो गया तो विदेश में फलेट खरीदने की बात आ जाती पैदल चलते थे मन हुआ एक साइकिल आ जाए कितना अच्छा हो पर मन और त्रिशना साइकिल पर ही कहां रुपती है साइकिल खरीदा तो मन हुआ मोटर साइकिल आ जाए मोटर साइकिल खरीदे तो कार और कार में भी अब हाई क्वालिटी की कार अब महंगी कारें चाहिए और इतनी इक्षा भी कहीं पूरी हो गई तो फिर हेलिकॉप्टर या प्राइवेट जेट खरीदने की बात आ जाते हैं साहिब कहते हैं संसार में जहां भी जाओ संतोश नहीं है और संतोश नहीं है तो सुख नहीं है दुख है, दर्द है, पीडा है तो जिनके पास बहुत जादा संपती है, वे लोग भी दुखी है, उनका दुख और विशाल है, उनके कश्ट और बड़े है, उनके जीवन की पीड़ा और जादा दुखदाई है, उनके घरों में सामंजस नहीं है, शांती नहीं है, बच्चे कहीं और है, पत्मी कहीं और है, अपना कहीं ओ रहे हैं, सुख नहीं धन के लिए भागे चले जा रहे हैं पर वो धन उसके जीवन की शांती का वजह न बन सका वो धन उसके परिवार के लिए स्वर्ग का कारण न बन सका इसलिए साहब कहते हैं अगर ये लगता है कि हम संसार में कहीं सुख पालेंगे तो जो बाहर से मिलेगा वो छूट भी जाएगा बाहर साधनों से आपको सुविधा मिल जाएगी धन से आपको बैवस्था मिल जाएगी पर उसमें सुख मानना भरम है मित्या है कोई भी साधन हमारे पास है हमारे लिए बैवस्था का कारण बन जाता है घर है हम बरसा गर्मी ठंडी से बचते हैं पर वो हमारे सुख का कारण नहीं होगा क्योंकि कभी हमें बाहर रहना पड़ा तब तो हम दुखी हो जाएगे सुख का कारण अपने भीतर खोजी अपने भीतर तलासी और उसका कारण इतना ही हो कि हम बाहर के समस्त तृष्णाओं का त्याग करते हैं बाहर के समस्त इक्षाओं का त्याग करते हैं कामनाओं का त्याग करते हैं और जब भीतर संतोष में इस्थित हो जाएए त्रिप्ती में इस्थित हो जाएं तो धूप में खड़े होंगे तो भी सुखी होंगे छाया में होंगे तो भी सुखी होंगे अभी ऐसा है कि धूप मिल जाए तो तुरत आदमी परिशान होने लगता है छाया मिल गया तो तुरत सांती मिल जाती सहाइब कहते हैं तकलीफ हैं तो मिलेगी संसार में अब बहुत गर्मी है तकलीफ होगी लेकिन इतना भी हाय हाय ना करो कि पूरे दुनिया जान जाए कि ये आदमी बहुत पेड़ी थे अपनी बेक्तिगत को उप्योग करना है कोई ब्यवस्था करने है कर लीजिए पर इस तरह से नहीं अब सरीर में कोई रोग आ गया तुरत हाय हाय करने लगे तो क्या होगा कोई रोग आ गया धैर्ज रखिए सांती से देखिए निवारन करिए शाहिब करते हैं बाहर ऐसा ही है जगत बहुत दुख कहीं भी चले जाओ कोई साधन बढ़ियां भोजन में मानते हैं सुख है तो क्या सुख है अब कोई समझे कि बढ़ियां भोजन मिल जाए तो बड़ा सुख मिलेगा अब एक टाइम दे दीजिए उसको मेवा मिष्ठान खीर पूरी सबजी और दूसरा टाइम भी वही दे दीजिए और तिसरे टाइम भी वही दे दीजिए अब कुछ नमकिन खीलाई उसमें सुख नहीं है कोई कहता है दूदही में सुख है लगातार पिलाते रहिए कही पानी नहीं पीना है दिनभर दूदही पीना है आदमी कहेगा छोड़ी यह बस हो गया बाहर किसी वस्तु में सुख नहीं है किसी से ज़्यादा त्रिपती मिलती है किसी से कम तेपती मिलती है बस इतना ही है कि कोई चीज हमें पसंद है तो उसको हम थोड़ा ज़्यादा देर तक उसका उपयोग कर सकते हैं लेकिन लगातार नहीं कर सकते संसार की वस्तुएं हमारे लिए अस्थाई सुख प्रदान नहीं कर सकती उसमें कहीं न कहीं दुख है अच्छी से अच्छी वस्तूओं का भी अगर लगातार आपको प्रियोग करने को कहा जाए तो आप दुखी हो जाएंगे लोग कहते हैं ये मेरा घर मैंने बड़े अर्मानों से बनाया है सातो दिन इसी में रहना है पुरा महिना इसी में रहना है आदम कहेगा एक जोपड़ी ही दे दो हम उसी में रह लेंगे लेकिन ऐसा कैद में नहीं रह सकते कितना बढ़ियां घर हो कितना बढ़ियां कपड़ा हो अब बहुत लाखों का कपड़ा हो और कोई कहे कि तुम्हें यही पहनना है, इसको छोड़ना ही नहीं है, चेंज ही नहीं करना है, सुख नहीं मिलेगा, दुख मिलना शुरू हो जाएगा कोई कहे ये बहुत बढ़िया कार है बहुत सुखी है हम कोई कहे कार में ही बैठे रहो उतरना नहीं है वही दुख का कारण बन जाए संसार की कोई भी वस्तु हमारे जीवन के लिए पूर्णता सुख का कारण नहीं बन सकता उस साधन है उसका आप सदुप्योग करेंगे तो सांती बनी रहेगी सुख बना रहे लेकिन यदि अच्छी से अच्छी वस्तुओं का भी दुप्योग सुरू हो जाए वही दुख का कारण बन जाता है तो संसार में कहीं भी कोई भी विक्तिय कह नहीं सकता कि हम इतना कुछ पा करके सुख ही है गरीबी है तो आदमी कहता है अमीरी आ जाए तो हम सुख ही हो जाएंगे और जिसके पास अमीरी आ गई वो और जादा अमीरी चाहता है और जिसके पास थोड़ा जादा आ गई वो और जादा चाहता है सुख फिर भी नहीं और इस चक्कर में आदमी धीरे धीरे बहुत आगे तक निकल जाता है और ऐसा समय आता है जब उसके पास लगता है अब तो बहुत कुछ कर लिया सुख कहां मिला लगा तो था कि बहुत ज़्यादा अमीरी आजाएगी तो सुख मिलेगा पर सुख तो कहीं दिखता ही नहीं सांती तो कहीं दिखती नहीं है क्योंकि धन में सुख है ही नहीं धन हमारे जीवन की ब्यवस्था का कारण बनता है हम कहीं यात्रा करते हैं धन उसमें सहयोकी है सरीर को भोजन चाहिए धन उसमें सहयोकी आवस्यक्ता बिल्कुल है धन की लेकिन वो हमारा लक्ष नहीं है वो हमारी मंजिल नहीं है वो हमारा धे नहीं है वह हमारे पथ का पाथे है संबल है बस हमारी यात्रा के बिवस्था है धन से हम कपड़े, भोजन, वस्त्र, अन्यत्र जितनी भी शुबधाएं हम करते हैं यहां वहां की उस सब हम धन से कर सकते हैं पर साहब कहते हैं आप ये सोच लेंगे कि संसार में सुख है तो साहब ने कहा नहीं नहीं बहुत दुख दुख की खाने लोग आये होंगे सद्गुरु कबीर के पास कि साहब हमने घर बनाया हमने जमीन खरी दी हमने तमाम ब्वस्थाएं की बड़ा सुख है साहब कहें कहा सुख है कहीं भी सुख तो नहीं है खुद को देखो तुम्हारा सुख छण में बदल जाता है जो वस्तु तुम्हें इस पल सुख दे रही है वो दुखी है वो कहता है गुरुजी किर्पा करिए एक पुत्र हो जाए बड़ा सुख मिलेगा पुत्र हो गया मान लो थोड़ा बड़ा हुआ और जैसे ही अवग्या करने लगा गलत रास्ते पर गया बात नहीं मानने लगा अलग रहने लगा वही पुत्रव दुख का कारन बन गया जिसके बिना आप दुखी थे आज उसके होने पर आप दुखी है जिसके आने से आपको लगता था सुख मिलेगा अब वही आपकी दुख का कारन बन गया है जिस परिवार को आप सुख का कारन मानते थे समय समय पर वही दुख का कारण बन जाता है लगता था पत्नी में सुख मिलेगा लेकिन जैसे ही पत्नी आ गई अब वही दुख का कारण है अब उसी से छुटकारा पाना चाहते है अब उसी से मुक्ती पाना चाहते है मनी मन सोचते हैं किस मन उस घड़ी में हम साथ हुए अच्छा होता साथ नहोते ऐसे ही रहते लेकिन जब तक साथ नहीं है तब तक मन में गُद्गुदी हो रही है कि कितना जल्दी साधी हो पतनी मिले सुक से जिए लेकिन मिलते ही लगता है क्या कर लिया और साहब कहते हैं फिर वही जो कुछ छन पहले कुछ समय पहले तुम्हारे जिवन में सुख का कारण था वही अब दुख का कारण बन गया संसार की वस्तुएं कब तुम्हारे सुख का कारण से दुख का कारण बन जाए कोई नहीं जानता बच्चे सुख के कारण बने दुख के कारण भी वही बन गए मित्र सुख का कारण बना छण भर में वही दुख का कारण बन गए जो भोजन तुम्हारी त्रिप्ति और सुख का कारण है अब मान लीजिये कोई आदमी भोजन दो दिन से नहीं किया अब उसे कहा जाए कि तुम्हें और कुछ ध्यान है वो कहेगा नहीं मुझे भोजन के सिवा कुछ भी ध्यान नहीं मैं कुछ भी कर रहा हूँ मुझे चार और भोजन ही दिख रहा है मैं चांद को भी देखता हूँ तो उसमें रोटी नजर आती मैं कहीं भी नजर डालता हूँ मुझे होटल नजर आ रहा है भोजन नजर आ रहा है आप एक चीज गौर करिए, जब आप दो-तिन दिन के भूखे हों, तो आप जिधर नजर डालेंगे, आप भोजन का ही ख्याल आएगा, लेकिन उस आदमी को भोजन दिया जाए और कहा जाए कि जब तक हम न रुके तुम्हें भोजन करते जाना है, दो रोटी, चार रोटी, बीश रोटी, सो रोटी आगे धर देख, तुमको सब खाना है, और जबरदस्ती मुह में ठूसते चला जाए, वही भोजन उसके दुख का कारण बन जाएगा, जो भोजन में सुख नजर आ रहा था, वो अधिक मिल गया तो और अधिक सुख मिलना चाहिए, मान लिजे चार रोटी में पेट भर गया, सुख मिला, उसी को 40 रोटी ठूस दिया मुह में तो और ज़्यादा सुख मिलना चाहिए, नहीं मिलता है, दुख मिल जाता है, संसार की वस्तुएं ऐसी ही है, आपको लगता है ये सुख का कारण है, पर होना तो ये चाहिए, कि अगर एक में इत थोड़ा प्रेम है तो थोड़ा सुख है, अनंत प्रेम है तो अनंत सुख है, उसमें दुख नहीं आता, जीवन में सत्य है, तो अगर अभी हमने थोड़ा सा सत्य जाना है, तो थोड़ा सुख है, परम सत्य को जान लिया, तो परम सुख मिल जाए, तो जब हम भीतर लोटत हैं तो प्रम्शुख एच ले शायी सघ्ठ साहभगी को करता है कि ए संसार cm कहा likely कलपना कर रहे हो जदना देखो कि कहार कहा सु्क लगता है जिस समय जो काम तवारे सामने थोड़ा सुख ही हो जाएंगे पर उस काम को करते ही तुम्हारे सामने चार काम ने आ उस काम को तुमने निप्टाया नहीं कि चार काम तुम्हारे दुख का कारण बन जाता है। करते हुए मन थोड़ा सांत होता है हमें लगता है बस्तु से सुख आ रहा है बस्तुता हमारे मन की सांती मन को एकागर करने में है हमारा सुख मन को ठहराने में है इसलिए साहिव से जब लोगों ने कहा कि संसार में तो बड़ा सुख नजर आता है घर में सुख नजर आता है पतनी में सुख नजर आता है तब साहिव ने कहा नहीं भई तुम धोखे में हो बहुत दुख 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 की खानी इस संसार में बड़ा दुख है बड़ी पीडा है बड़ा कस्ट है चारो और दुख का पसारा है तब लोगों ने कहा तो कोई रास्ता तो होगा साहिव हम तो सोच रहे हैं कि संसार ही पुरा सुख का घर है हमें तो लग रहा है सभी वस्तूओं में ही सुख है पर आप जब कह रहे हैं और विचार कर रहे हैं तो लग तो सच में रहा है कि दुख है जहां भी देखो दुख दुख नजर आ रहा है गुरु हमें वो दृष्टी परदान करते हैं कि हम सत्य को देख सकें क्योंकि माया हमें भर्माती है माया हमें लालच दिखाती है संसार में हमें उधोखा करती है आपको जहां दुख है वहां सुख का भास कराएगी एक घटना संत्यजन कहते हैं कि एक आदमी नेता टाइब का आदमी था जब उमरा तो पहुंचा उपर तो यमदुतों ने कहा कि तुम कहां जाना चाहोगे वो कहा बढ़ेया जगह ले चलो का ठीक है स्वर्ग या नर्ख का मैं पहले दोनों जगह देखूंगा दोनों में जो बढ़ेया होगा वहीं जाओंगा सुनता तो हूँ स्वर्ग बढ़ेया है पर देखा दो एक बार का ठीक है चलो तो जब स्वर्ग उसको ले गया तो कहा यह तो बड़ा विरान मालूम पड़ता है सांत वातावरन है कहीं कोई ऐस्वर्ज नहीं कोई विलासिता नहीं कोई उमंग कोई उत्साह नहीं कोई नृत्त नहीं कहीं चुपचाप कोई अकांत बैठा ध्यान कर रहा है कहीं कोई सांत ऐसे ही बैठा है कोई किसी से लेना देना नहीं चारो और सांत वातावरन है उस नेता ने कहा मुझे कुछ जमा नहीं स्वर्ग बड़ा फीका फीका लगता है एक बार नर्क भी दिखा दो तो जैसे ही नर्क के दरवाजे में प्रवेश किया देखता है चारो और निरित्ते हो रहे हैं नाच नोटंकी मदिरा की बेवस्था है सोने खाने की बेवस्था है भोगों की बेवस्था है तमाम चीजें है एकदम चारो और चमक दमक है यमदूत से कहा नेता ने कि लोग जूठे ख़बर फैला रखा है धर्टी पर की स्वर्ग बढ़िया आज पहली बार पता चला स्वर्ग तो कुछ भी नहीं है नर्ग तो इतना बढ़िया का हमको नहीं जाना स्वर्ग इस स्वर्ग और इस सुख को छोड़ कर हम नर्ग में स्वर्ग में तो नहीं जाएंगे हम यहीं रहेंगे नाम इसका नर्ग है पर इस स्वर्ग से भी बढ़िया यम्दूतों ने कहा ठीक है तो यहीं रहो जैसे ही कहा और आगे बढ़ा तो सब नजारा बदल गया देखता है कोई कड़ाहा में उबाला जा रहा है कोई मैला में फेंक दिया गया कोई आरा से चीरा जा रहा है कोई बिच्छू से कटवाया जा रहा है किसी को सांप से डसवाया जा रहा है वो चिलाया कहा यमदूत ये क्या कर दिया तुमने कहां ले आये मुझे का नर्क है का अभी तो बढ़ेयां दिखा रहा था का हाँ तुम भी तो यही करते हो जमीन पर लोगों के बीच जाते हो चुनाओं में कि रोड बनवा देंगे बिजली दे देंगे अस्पताल खुलवा देंगे नौकरी लगवा देंगे दिखाते तो तुम भी बड़ा बड़ा सपना हो पर हकीकत में तो तुम सिर्व अपनी जेब भरते हो दुनिया को तो दुख ही देते हैं यही हम भी यहां कर रहे हैं हम दिखाते बढ़ियां हैं हम परदर्सनी बढ़ियां कर रहे हैं पर देते बढ़ियां नहीं है स्वर्ग जो तुमने देखा उदासी वस्तुतव वही परमसान्ती है और यहां जो तुमने स्वर्ज देखा यह तुमसे ही हमने भी सिखा है जो काम तुम जमीन पर कर रहे हो वही वही हम यहां कर रहे हैं और अब इसी मैले में सिर्शासन करो और उसी टटी में सिर्शासन करवा दिया साहईब करते हैं यही माया का काम है वो दिखाती बढ़ियां-बढ़ियां है किस वस्तू में सुख़ ये ले लो रास्ता चलते नजर पढ़ गया किसी बढ़ियां चीज में अब लग रहा है तो मेरे पास होना चाहिए यह मोवाईल हमारे पास होना चाहिए गड़ी हमारे पास होना चाहिए ये कपड़ा हमारे पास होना चाहिए ऐसा चपल हमारे पास होना चाहिए बढ़ियां घर देखा तो ऐसा घर हमारा भी होना चाहिए माया सब जगा हमें भरमा रही है सुख दिखा रही है स्वर्ज दिखा रही है चमक दमक में लगता है सुख है, शांती है, समरिधी है, माया का काम ही ही है, साहव ने कहा माया दिखाती बढ़ियां बढ़ियां, चमक दमक दिखाती है, लगेगा कि दुनिया का सारा सुख बाहर ही है, साहव कहते हैं इसलिए इस भ्रम में मत रहना, कि संसार में सुख है, माय दिखाती तो सुख है पर है भेंकर दुख तो लोगों ने कहा प्रभू तो हम बचेंगे कैसे का एक ही रास्ता है कि जिस संसार में तुम जा रहे हो जिन वस्तूओं को तुम इकठा कर रहे हो बस इतना ही समझ लो कि ये तुम्हारे साधन है इसे अपना साध्य मत समझ लेना ये तुम्हारी वस्तूओं जो कुछ भी है संसार ये तुम्हारे जीवन जीने की बवस्ताएं है इसे तुम अपना मनजिल मत समझ लेना अगर तुम इसको ही सरवस्व मान लेते हो तो तुम परिवार में जगड़े कर लोगे उसी धन के लिए फिर भाई से विवाद कर लोगे माता पिता को बृधासरम में डालाओगे क्योंकि जिस धन में तुमने संप्रुनता का भास कर लिया जिस धन को ही तुमने सरवस्व मान लिया फिर उससे पाने के लिए और उससे रखने के लिए तुम अपनों को भी छोड़ोगे नहीं उसके साथ भी तुम दगा करोगे लेकिन जिस दिन तुम्हें ये आभास हो जाए कि ये धन केवल तन गुजर के वास्ते है ये सिर्फ तन की विवस्था के लिए है फिर उस धन के लिए तुम अपने भाई से भी रोद नहीं करोगे पता चल जाए कि बाहर का सब कुछ सिर्फ तुम्हारे विवस्था के लिए है फिर तुम किसी से भी वाद नहीं करोगे जगड़ा नहीं करोगे इसलिए पहली बात तो ये आभास करना होगा अगर संसार के दुखों से बचना है अगर संसार की पीड़ा से बचना है तो सबसे पहले तो यह सोचना होगा कि यह धन यह संसार की विवस्थाएं यह संसार की चीजें हमारी विवस्था के लिए है हमारे यात्रा के लिए है और दूसरी बात साहिब ने कहा तब बची हो जब राम ही जाने तब बचोगे जब राम को जानोगे तो लोगों ने कहा राम को कौन से राम को साहिब ने कहा मेरा राम जेतन राम है सुरूप राम है मेरा वह राम है जो स्री राम के भीतर भी बैठा है आत्मा रूपी राम तोकि बाहर किसी राम को जानोगे तो उनको भी बिछुड़ना पड़ेगा उनसे भी तुम मुक्त होगे बाहर कुछ भी थिर नहीं बाहर तुम जिसे भी जानोगे वह सब बिछुड़ेगा छुटेगा बाहर जिसे भी तुम सुख का आधार मानोगे वह आधार गिरेगा वह आधार बिखरेगा अगर तुम सौंदर्ज को सुख का आधार मानते हो तो सौंदर्ज अस्थाई तो नहीं जवानी है बच्पना है जवानी है तो सौंदर्ज है जैसे ही बुढ़ापा उतरेगी सौंदर्ज खो जाएगा तो सुख तो खो गया तुम धन को सुख का अधार मानोगे आज धन है कल भी रहेगा कोई गैरेंटी तो नहीं धन खोया मतलव सुख खोया अगर तुम घर को सुख का अधार मानोगे आज तुम्हारा घर है कल भुकंप में जमीन में चला गया घर खो गया तो सुख खो गया पतनी को सुख का आधार मानो गया तो पतनी आज है कल संग छूट जाए तो सुख खो गया साहिव कहते हैं बाहर चाहे तुम किसी वस्तु को सुख का आधार मानो चाहे राम को ही मानू छूट जाएगा बाहर जो कुछ भी है वो जड़ है द्रिश्य है और वो छूटेगा इसलिए साहिब कहते हैं मैं उस राम की बात नहीं कर रहा जो स्री राम अयुद्या में हुए क्योंकि वो अब हमारे बीच नहीं है उनका भी सरीर खो गया उसे जब जान लोगे अर्थात खुद को जान लोगे तो दुख से बच जाओगे अभी हम संसार को जानते हैं दुनिया को जानते हैं वस्तूओं को जानने में लगे हैं संसार को जानने में लगे हैं तारों को जानने में लगे हैं अंतरिक्ष को जानने में लगे हैं समुद्र को जानने में लगे संसार यही तो कर रहा है बड़ी से बड़ी पढ़ाईयां किसके लिए है संसार को जानने के लिए पर उतनी बड़ी पढ़ाई के बाद भी कोई आदमी सांत क्यों नहीं हो पाता क्योंकि उसने सिर्फ संसार को जाना है लेकिन जो संत हैं तपस भी हैं वो स्वेम को जानते हैं बाहर जो कुछ भी जानोगे सहब कहते हैं वह तो बाहर तुम्हें संसार से जोड़ेगा मया से जोड़ेगा और उसका कोई विशेश अर्थ नहीं है तुम संसार को ही तो जानोगे जो तुम से छुटने वाला है तुम उसे ही तो जानोगे जिससे तुम बिछुडने वाले हो पर जिस दिन तुमने स्वेम को जान लिया मैं को जान लिया तो समझलो तुम खुद में इस्थित हो गए फिर कभी बिछुड़ोगे नहीं अर्थात जिसे खुद का आभास हो गया खुद के होने का साहब करते हैं फिर बाहर उससे कोई भी चीज़ दुख नहीं दे सकता अभी हम खुद को ही भूले बैटें अभी हमें खुद की ही विस्मृती हो गई है और जब खुद की विस्मृती हो जाए तो हम संसार में दरबदर भटकते हैं बाहर प्रमात्मा के लिए भगवान के लिए सुख के लिए, शान्ती के लिए साहिब करते हैं, खुद को याद करो, खुद को जानो स्वयम को जानो आत्मा राम को जानो ये खोया नहीं है ये विश्मृत हो गया है जैसे कई बार सब कानभव होगा हाथ में कलम है और आदमी घंटा परेसान है एक घंटा से कलम कहा रख दिया कहा रख दिया, बाद में ध्यान आया है हाथ में ही तो है, कई बार घड़ी हाथ में है वो आदमी पुरा विश्तर उलट दिया अलमारी खोज लिया, कुर्ता से ढका है, पता नहीं चल रहा है घड़ी का बाद में ध्यान आया घड़ी तो हाथ में कई बार लोग चस्मा पहने रखते हैं अब उठा के इस पर कर लेते हैं अब वो खोज रहा है मेरा चस्मा कहा गया अब चस्मा कहीं और हो तो मिले बाहर होगा तभी तो मिले वो खुद के ही सिर पर है पर विस्मृती हो गई है इसलिए वो बाहर खोज रहा है जब आभास होता है जागरती आती है होस आता है तो पता चलता है सिर पर ही था बस जानना था समझना था जागना था साहब कहती सी तरह अपना चेतन ही अपना प्रब्रम है राम है भगवान है विस्मृती हो गई है इसलिए हम तिर्थों में खोजते हैं इसलिए हम बाहर खोजते हैं इसलिए हम बाहर सुख की तलास करते हैं शान्ती की तलास करते हैं शाहिव ने कहा जब राम को जान लोगे स्वैम को जान लोगे मैं कौन हूँ यह जान लोगे तो पता चलेगा सारा सुख तुम्हारे भीतर है और वो छुटेगा नहीं तुम्में जो सुख है स्वयम को जानने में जो शान्ती सुख है परमानंद है वो बिछुडेगा नहीं वो मिटेगा नहीं मिटता वही है जो हमने बाहर से जोड़ा जिससे हमने भीतर उदगाटित किया है वो कभी छूटता नहीं है जिससे हमने भीतर जागरित किया है वो कभी खत्म नहीं होता लेकिन जिससे हमने बाहर से बटोरा है लाया है, इकठा किया है चाहे हम सास्त्र ही हो, ग्यान ही हो जिससे हम बाहर से लाते हैं आत्मत्रिप्ति, जैसे टंकी में पानी भरा गया, तो टंकी में पानी बाहर से भरा गया, उसके अपनी उत्पत्ती नहीं है, टंकी में खुद वो पानी पैदा नहीं हुआ, वो बाहर से भरा गया, और जो बाहर से भरा जाता है, वो खाली भी हो जाता है, फिर फिर भरना बोर में अगर एक लीटर नहीं, एक हजार लीटर भी रोज निकाला जाए, उसमें कम नहीं पड़ता है, कहीं से डालना नहीं पड़ता है आप खुद देखिए, बोर में पानी डालना पड़ता है, कुवा में कहीं से डालना पड़ता है, नहीं डालना पड़ता है उसकी अपनी उत्पती है, उसका खुद का स्रोत है, वो वहीं से जाग्रित हो रहा है, इसलिए वो दूसरों की प्यास तो बुझा रहा है, दूसरों को त्रिप्त कर रहा है, पर उसे नहीं चाहिए कहीं से, इसी तरह जब हम अपने भीतर लोडते हैं स्वयम को जानने की चेश्टा करते हैं और जब स्वयम को जान लेते हैं तो हमारे भीतर ही पता चलता है कि आत्मा का तो शरूप ही प्रेम मैं है आत्मा का तो शरूप ही ज्ञान मैं है आत्मा का शरूप ही सत्य मैं है अहिंसा मैं है करुणा मैं और फिर वो सारे सद्गुण वो सारे हमारे स्वरूप संसार को भी प्रेम परदान करता है संसार को भी सुख परदान करता है एक संत जब अपनी साधना में लीन होकर सत्य को उपलब्द हो जाते हैं प्रेम को उपलब्द हो जाते हैं तो उनके ज्ञान से संसार भी त्रिप्त होता है संसार को भी उनके प्रेम और करुणा का अभास होता है इसी तरह साहिब कहते हैं इस संसार के भेंकर दुख से बचना है तो स्वयम को जानो, राम को जानो, राम को ही जानना पड़ेगा, मैं कौन हूँ यह जानना पड़ेगा, आगे साहिब कहते हैं, राम ही जानी, युक्ति जो चलई, युक्ति हूँ ते भंदा नहीं परेगा साहिब कहते हैं जो विक्ति सदगुरु सतसंग में राम को ठीक से जानकर युक्ति पुर्वक चलता है वो अविश्या सक्ति के बंधनों में नहीं पड़ता राम ही जाने लोगों ने कहा जाने कैसे साहिब ने कहा कि गुरु संत के सानिध में आओ ध्यान के द्वारा ज्यान के द्वारा गुरु के वचनों के द्वारा उस राम को जानो और जो राम को जान लेता है उसका जीवन फिर युक्ति पुर्वक चलता है विचार पुर्वक चलता है सम्यक यात्रा विवस्थित यात्रा फिर वो कहीं विश्या सक्ती में नहीं पड़ता है फिर वो कभी बंधन में नहीं पड़ता है फिर संसार के बंधन उसे पकड़ नहीं सकते संसार के बंधन उसे काट नहीं सकते उसे फसा नहीं सकते, युकते हैं, ते फंदा नहीं पर रही, जब हम राम को जान लेते हैं गुरु संतों की किरपा से, सत्संग में आने के बाद, धीरे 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 ध्यान और साधना के द्वारा, तब के द्वारा, जब हम अपने शुरूप राम को जान लेते हैं, आ हमारा सुनना, हमारा देखना सब व्यवस्थित हो जाता है। और जब हम युक्ति पुर्वक चलने लगते हैं, विचार पुर्वक चलने लगते हैं, सही पुर्वक चलने लगते हैं, तो फिर फंदा नहीं पड़े। फिर ये जो वासना का फंदा है, विश्यासक्ति का फंदा है, बाहर संसार का फंदा, अविद्या का, माया का, वो नहीं पड़ता है। राम भी जानी युक्ति जो चले। कि जो राम को जानता है और तव युक्ति पुरवक चलता है। जो गुरु के बचनों को मान करके सत्य मार्ग पर विचार पुरुवक चलता है विवेक पुरुवक चलता है उससे फंदा नहीं पड़ता उस पर बासना का विद्या का माया का फंदा नहीं पड़ता वो मुक्त होकर चलता है पर आगे साहिब कते हैं युक्ति चला संसारा संस संसार भी पूरा युक्ति पुर्वक चल रहा है सब कुछ बढ़ियां से आदि में सोच रहा है हम कर रहा है सारे साधन ठीक से कर रहा है पर क्या संसार में लोग सुखी है संसार में भी तो लोग सोचता है मैं सब सही कर रहा हूँ युक्ति पुर्वक चल रहा हूँ विवस्था पुर्वक चल रहा हूँ साहभ ने पहले ही का संसार में तुम कितनी भी विवस्था पैदा कर लो संसार में कितना भी विचार पुर्वक चल लो पर संसार के साधन तुम्हारे सुख का कारण नहीं बनेंगे वो दुख का ही कारण बनेंगे इसलिए साहिब ने कहा कि संसार के लोग मानते तो हैं कि हम भी सब कुछ युक्ति पुर्वक कर रहे हैं कई लोग कहते हैं न मैं किसी का दिल नहीं दुखाता मैं अपना काम बढ़ियां से करता हूं इमानदारिश से करता हूं पर मैं किसी को मानता नहीं संत को नहीं मानता भगवान को नहीं मानता धर्म को नहीं मानता मैं बढ़ियां से अपना काम करता हूं मैं दान पुन नहीं करता पर बढ़ियां से अपना काम करता हूं अपना बिक्तिकत तो सब जीता है अपने लिए तुम कमा रहे हो खारो बढ़िया तुम क्या कर इस धर्ती पर आए तुम धन कमाया तुम खाए ठीक है तुम किसी का छीने नहीं पर तुम सिर्फ खाए ही तो हो अपना ही तो खाए हो तुम्हारा धन तुम्हारी सांसे तुम्हारा जीवन, तुम्हारा प्राण, किसी और की सुख का कारण तो न बन सका, किसी और लाचार असहाई दिन दुखी की बेवस्था का कारण तो न बन सका, तुम्हें संसार में आए, तो तुम्हें लगता है कि हम पर तो किसी का रिन नहीं है, पर साहिब कहते हैं, जिस भूमी में तुम जन्म लेते हो, माता-पिता का रिन होता है, गुरू का रिन होता है, उस भूमी का रिन होता है, राश्ट का रिन होता है, प्रकृती का रिन होता है, और तुमने क्या किया, कुछ नहीं, अपना खाये, जीए, मरके चले गए, तुमने सोचा हम भी तो धार्मि हम भी तो अच्छे हैं नहीं अगर तुम सिर्फ अपना पेट भर रहे हो साहब करते हैं फिर तुमने कुछ नहीं किया तुमने सिर्फ अपने सरीर को भोजन दिया दुनिया को तुमने नहीं देखा किसी दिन दुखी को नहीं देखा गुरू संत की सेवा तुमने नहीं कि इस दुर्ज को तुम क्या देते हो, पुर्पुरी स्रिष्टी को उर्जा दे रहा है, वायू को तुम क्या देते हो, पुर्पुरी स्रिष्टी को प्राण दे रहा है, जल को तुम क्या देते हो, जल हमें जीवन दे रहा है, तो प्रकृती भी तो दे रही है, तो बहुत लोग य संसार में हम सब भी तो युक्ति पुर्वक चल रहे हैं, पर सायब को तो निश्य कहा न मान हुमारा, पर दुख जब जीवन में आता है, जब पीड़ा जीवन में आती है, तो निश्य ही हम जो बात कह रहे हैं, तुम मानते नहीं हैं, पर संसार में युक्ति पुर्वक तुम तुम चल लेगे, संसार को तुम बढ़ियां से कर लोगे, बेकती बहुत बढ़ियां नोकरी कर रहा है, इमानदारी से धन कमा रहा है, कमा ही तो रहा है सरीर के लिए ही तो कर रहा है परमार्थ कहां किया उसने कोई आद में बहुत अच्छा से बेपार कर रहा है कोई आद में बाहर कोई ड्यूटी कर रहा है अरे तुम संसार का ही तो काम कर रहे हो तुमने स्वयम का काम कहां किया प्रमार्थ का काम कहां किया और जब संसार के ही काम में तुम ब्यस्त हो कितना भी सांती से चलो तो साहिब ने क्या कहा कि संसार के लोग भी अपनी समझ से उक्ति पुर्वक ही चलते हैं परन्तु वे गुरू के विचार नहीं मानते साहिब कहते हैं निश्चे कहा न मानो हमारा तुम चलते हो पर विचार नहीं मानते तुम धर्म नहीं मानते, संत को नहीं मानते, उनके ग्यान को नहीं मानते और जब जीवन में तुम्हारे परमार्थ नहीं है, धर्म नहीं है, सत्त नहीं है तो तुम संसार के काम को कितना भी विवस्थित करो जैसे शरीर मुर्दा हो जाए तो उसे तुम चाहे उसके सामने बेवा रख दो, मिष्ठान रख दो, बढ़िया कपड़े रख दो है तो वो प्राण ही नहीं क्या मौल है उसका लास है इसी तरह जिस व्यक्ति के जीवन में धर्म नहीं है सिर्फ बाहर संसार है तो वो मुर्दा के समान है जिस व्यक्ति के जीवन में प्रेम नहीं है वो मुर्दा के समान है जागट प्रेम न संचरे तागट जानमसान जिसके हिर्दे में प्रेम नहीं है उसे मरगट समझना बाहर से होंगे तुम दौलत मंद बाहर से होगे तुम धनपती साहिब कहते हैं पर तुम कंगाल हो अगर तुम्हारे जीवन में सत्य नहीं भक्ती नहीं प्रेम नहीं जिसके जीवन में भक्ती है प्रेम है फिर वो साहंसा है समराट है तो इसलिए साहिब ने कहा कि संसार भी उक्ति पुर्वक चल रहा है संसार के लोग कहते हैं कि हम भी संसार के सारे काम बढ़ियां बेवस्थित कर रहे हैं लेकिन साहिब कहते हैं उसमें तुम गुरू के वचन नहीं मानते इसलिए वहां तुम्हें दुख मिलता है और दुख ही है और वो दुख किस तरह से मिलता है संसार के कार्यों में हम किस तरह से लीन है और क्या कर रहे है कोई कहे कोई चोर कहे कि हम भी तो इमांदारी से चोरी करते है रात वर मेहनत करते है एक घर में कुछ चुराते हैं दो आदमी गए आपस में इमांदारी से बाटते हैं, हम भी तो बढ़ियां से चोरी कर रहे हैं, तो क्या वो धर्म हो जाएगा, कोई चोर कहे मैं चोरी बढ़ियां से कर रहा हूँ, कोई सराबी कहे मैं भी तो इमांदारी से सराब पी रहा हूँ, कोई बेविचारी कहे हम भी तो इमांदारी से बेविचार कर रहे हैं शाहिव कहते हैं वहां तुम सुक्की तलास कर रहे हो वहां तुम धर्म की बात सोच रहे हो वहां तुम शांती नहीं तुम काम ही गलत कर रहे हो अपने से नहीं मारते हैं, मरा हुआ जानवर लेके आते हैं, उसी को बढ़ियां से पका के खाते हैं, तो तुम हत्या ही तो कर रहे हो, कोई पुन्य थोड़े कर रहे हैं, पाप कर्म को कितना भी युक्ति से करो, वो पाप ही रहेगा, पाप को युक्ति पुरुवक करने से व गुरू क्या इशारा कर रहे हैं। वे कह रहे हैं तुम बाहर कुछ भी कर लो। उससे छूटने वाला कर्म है, मिटने वाला और उसमें भी अगर तुमने पाप कर्म किया है, तो फिर नरक तयार कर लिया तुमने। इसलिए बाहर के कारज तो तुम्हारी वेवस्था के लिया पर उसमें भी अगर तुमने पाप की कमाई कर लिया और उसे भी तुमने युक्ति पुर्वक कमान लिया, तो फिर और ज़्यादा घौर नरक में जाओगे। इसलिए गुरू की बात मानो, स्वयम को जानने की चेष्टा करो प्रमार्थ के पत्थ पर चलो और नहीं तो तुम्हें लगेगा कि हम तो संसार में सब कुछ अच्छा कर रहे हैं। पर साहे ब कहते हैं तों कर क्या रहे है। अमें पता हैं, कनक कामिनी घोर पटोरा संपति बहुत रहे दिन थोरा। यही तुम कर रहे हो। कि कनक कामिनी घोरा आदी वाहन रेश्मी वस्त्र आदी संपति चाहे जितने बटोर लें किन्तु संसार में रहना तो बहुत थोड़े दिन का है। चाहिव कहते हैं तुम संसार में कर क्या रहे हो, धनी कठा कर रहे हो, कनक अर्थात सोना, सोना मतलब धन, तुम धनी कठा कर रहे हो, कामिनी, अर्थात, जैसे ही व्यत्ति पढ़लिक कर थोड़ा जवान हुआ, शादी की बात सोचता है, इस्त्री के पीछे जाता है, और कुछ लोग ऐसे भी हैं, बलकि अधिकान्स लोग ऐसे हैं, कि अगर शादी हो गई, एक इस्त्री मिल गई, तो दूसरे दो चार में मन जा रहा है, नित्य नित्य जहां भी देखा मन में, इस्त्री के परतिकामना रही है, शाहब करते हैं तुम यही तो कर रहे हैं संसार में, धन के पीछे भाग रहे हैं, इस्त्री के पीछे भाग रहे हैं, और घोड़ा आदी बाहन की एकठा कर रहे हैं, जब साहब का समय था, जिस काल में सद्गुरु हुए हैं, उस समय घोड़े हाथी का परचलन जादा था, लोग घोड़ा पर चलते थे, रथों पर चलते थे, या बहुत हुआ तो बैल गाड़ी पर चलते थे, बैल गाड़ी सामाने लोग भी उस समय अगर रखते थे, तो उनके लिए जैसे आज को बैल गाड़ी हो, तो उसको बड़ा धनपती समझा जाता था, कि दरवाजे पर बैल गाड़ी, बाह क्या बात है, बैल गाड़ी से आ रहा है, पर आज कोई बैल गाड़ी से आए, तो लोग मजाक बना देते हैं, तो आज जैसे किसी के दरवाजे पर इसकारपियो आदी खड़ी हो, इतना ही समझना, और आज जैसे किसी के दरवाजे पर फारचुनर हो, ब्यम डवलू के कारे हो, उसी तरह से उस समय किसी के दरवाजे पर रत खड़ा हो, तो आदीम समझा जाता था, किसी के दरवाजे पर तो फारचुनर खड़ी हो, तो यही अंतर था, साहिव में तुम करते क्या हो धन के पीछे जा रहे हैं तुम्हारी सारी पढ़ाई तुम्हारी सारी मेहनत इसी में है कि कैसे हम धन निकठा कर लें शिर्फ धन निकठा करने में इस्त्री धन और वाहन ये कुछ चीजें तुम बटोर रहे हो तो लोगों ने कहा साहब तो इसकी जरुत भी तो है कहा पर तुम्हारा तो पुरा लक्ष ही यही हो गए धन ही तुमने लक्ष बना लिया इस्त्री ही तुम्हारा लक्ष हो गई और ये तमाम तरह के बाहन विवस्थाएं तुम्हारा लक्ष हो गए इसके अत्रिक तुमने सोचा क्या क्या ये साथ जाएंगे जरा सोचो जो धन तुम बटोर रहे हो जब प्राण निकलेंगे तो क्या धन साथ जाएंगे लोगों ने का नहीं जाएगा का इस्त्री साथ जाएगी का बिल्कुल नहीं फिर तुम उसी के पीछे पड़े हो ये तुमारे तमाम साधन साथ जाएगे का नहीं तो साहिव ने का संपती बहुत रहे दिन थोड़ा संपत्ती तो बहुत इकठा किया तुमने पर ये रहेगा थोड़े दिन तक साथ तुम्हारा थोड़ा ही देगा वो धन तुमने नहीं कमाया जो साथ दे सकता था ये धन तुम्हारे शरीर के लिए है और जब शरीर ही नहीं रहेगा तो ये धन कहां रहेगा इसलिए उस धनकी कमाई तुमने नहीं कि जो साथ जा सकता था इसलिए सायोने का संपती बहुत रहे दिन थोड़ा तुमने संपती बहुत इकठा किया पर रहोगे थोड़ा ही यह रहेगी संपती पास में थोड़े कब निकल जाए कब छूट जाए कब विछुड़ जाए और अगर संपती बनी हुई है वो नहीं कहीं गई तो तुम निकल सकते हो हो सकता है तुम्हारा ही जाना हो जाए हो सकता है धन पड़ा रहे कई बार ऐसा होता है आदमी पड़ा रहता है धन खो जाता है किसी कारण से राजा रंक हो जाता है करोड़पती, रोड़पती हो जाता है और कई बार धन पड़ा है तो आदमी निकल जाता है साइब कहते हैं तुम इसी में तो पड़े हो पर ध्यान रखना संपती बहुत रहे दिन थोड़ा कितना भी बहुत संपत्ती हो थोड़े दिन रहेगी या फिर तुम थोड़े दिन रहोगे तो लोगों ने का हाँ ये बात तो है साहिव ने का रितना ही नहीं आगे और सुनो थोड़ी संपती गव बौराई साहिव ने कहा समस्या तो यह है कि जिसे तुम बहुत संपत्ती समझते हो यह कुछ भी नहीं यह थोड़ी है और इसी थोड़ी संपत्ती में तुम बोरा जाते हो तुम पागल हो जाते हो उन्मत हो जाते हो तुम्हें लगता है कि सब कुछ मिल गया सोना चांदी हीरा तुम्हारे पास आ जाए तो तुम बोरा जाते हो थोड़ी संपति गव बोराई तुम जिसे बहुत जादा समझते हो इस पुरे बर्मांड में वे कण के बराबर भी नहीं है और है ही क्या उसका स्थित्त बाहर तुम कितना भी बटोर लो अर्व खर्व लो तर्व है उदय अस्त लो राज पर भी तर जब भक्ती नहीं है वो सब कौड़ी बराबर भी नहीं है पहले के जितने राजा महराजा हुए बड़े से बड़े दानी बड़े से बड़े बीर बड़े से बड़े धनपती साहब कहते हैं सब के पास बाहरी संपत्ती का खान था खजाना था परांत में जब जो भी चला सब खाली चला और थोड़े समय के लिए सब बौर आए जिसने भी धने कठा किया बौर आ गए कहां भी गया है प्रभुता पाए काए मद नहीं प्रभुता आजाए धन आजाए तो किसको मद नहीं किसको अहंकार नहीं जैसे ही हमारे पास धन आया हम अहंकारी बन जाते हैं धन आया हमें लगता है हमसे बड़ा कौन, हमसे पावर फूल कौन, पर एक दिन ऐसा छूटता है, ऐसा बिनस्ता है कि हम सोच भी नहीं सकते, अभी ही आप सब जान रहे हैं बंगला देश में क्या हुआ, ससक्त प्रधान मंतरी, बढ़ियां बहमत से जीती हुए, जिनके पिता बंगला देश की आजादी में सहयोग किया, बलकि उसकी प्रनेता है, मुझीबुर रह्मान, जिन्होंने बंगला देश की आजादी के जनक हैं, उसकी पिता हैं, उनकी पुत्री सेख हसीना जी का क्या हुआ, बंगला देश में लोगों ने ही सत्ता से जण भर में उतार दि चार सुटकेश लेके भागने पर मजबूर हो गई बाहर का यही तो पसा रहा है एक प्रधान मंत्री जो कुछ देर पहले पूरे देश की प्रमुख है सब परसासन है चार ओर अपना ही हुकूमत है पर ऐसा समय आया कि अपना घर, अपना खजाना, अपना वस्त्र सब छोड़के भागना पढ़ गया साहिब कहते हैं थोड़ी संपत्ती आती है आदमी यही तो करता है तुम कितने बड़े पद पर चले जाओ बड़े-बड़े राजा बड़े बड़े धनपती बड़े बड़े समराठ जो थोड़ा सा धन पाके बौरा गए साहिब कहते हैं अंत में क्या हुआ थोड़ा सा कहीं से कुछ सोना धातु तुम पा गए तुम बौरा गए रावन के पास सोने की पूरी लंका थी घमंड जैज था सही है घमंड तो करेगा आज किसी के पास एक चैन एक रिंग आजाए थोड़ा सा एक दो तोले का तो आदमी को ठंडी में भी गर्मी का हैसास होने लगता साहिब ने कहा ये बाहरी धन ये खजाने ये संपती पाकर तुम बौरा गए पहली पंक्ती में कहा कि तुम यही धन संपती इस्त्री और बाहन के चक्कर में पड़े हो इसे ही बटोर रहे हो इसी के पीछे तुम भाग रहे हो पर ध्यान देना ये सब एक दिन छूटेगा और ये थोड़े दिन के लिए रहेगा पर समस्या ये है कि थोड़ी संपती गव बौराई थोड़ी ही संपती में आदमी पागल हुए फिर रहा है थोड़ी ही संपती में आदमी बौरा रहा है और धर्म राय की खवरी न पाई धर्म राज अर्थात यम राज मृत्यू का खवर नहीं पता है नजर अंदाज कर रहा है आदमी ऐसा नहीं कि खवर नहीं है खवरें तो आ रही है सूचनाएं आती है धर्म राज की यम राज की जैसे आम संसार में यह देखा जाता है कि कोई आदमी पर कोई मुकदमा हो जाए तो कोट से वारंट आता है एक दो तिन जिसमें आया अगर एक दो को नजर अंदाज किया तो फिर और नन वेलेवल वारंट इशू हो जाता है तो ये सारे समस्याएं संसार की हैं यही मृत्यू भी करती है आदमी नजर अंदाज कर रहा है धर्मराय की ख़वरी न पाई ऐसा कर रहा है जिसे उसकी कोई ख़वर नहीं है पर ख़वर आ रही है संकेत आ रहा है वारंट आ रहा है सूचना आ रही है चाहिब करते हैं थोड़ी संपत्ती गव बौराई तुम बौरातों गए संपत्ती में भूल गए दुनियादारी में भूल गए धन संपता में परिवार में पतनी में बच्चे में एस्वर्ज में पद में परतिष्ठा में मान में सम्मान में तुम भूल गए पर ध्यान देना धर्मराय की खवरी न पाई तुम खवर को नजरंदाज कर रहे हो पर यह मराज खड़ा है दूर नहीं है तुम से तमाम तरह के संकेत जीवन में आ रहे हैं तमाम तरह के सूचनाएं जीवन में आ रहे हैं कोई पडोसी गुजर गया तो हर किसी के गुजरने में अपना गुजरने का संकेत कहां देख पाते हो और सच तो ये है कि एक भी वेक्ती गुजरा मतलब उसके गुजरने में तुम्हारा गुजरना दिखना चाहिए और है किसी के जाने में अपना जाना दिखना चाहिए हर डूबते शाम में अपनी जीवन के शाम को देखो धलते धलते धल जाएगी इस जीवन की शाम काहे को विशारा गुरु का ना धीरे धीरे धलते धलते जीवन की शाम हो जाएगी हर सुर्यास्त में अपने जीवन का आस्त देखो हर बीतते पल में अपने जीवन का एक एक पल को देखो कि हमारा एक एक समय बीत रहा है मृत्यू संकेत दे रही है प्रकृति के द्वारा और जब तब भी हम नजर अंदाज करते हैं कि कोई गुजर गया और उसके गुजरने में यह समर्टी दिवस में हम गए और हम अपना इस मृत्य नहीं देख पाते किसी के पुनितित्ति में हम अपनी मृत्यू को नहीं देख पाए साहब कहते हैं कि फिर और भी सूचनाय आती है फिर डाइरेक्ट मृत्यू हमें संकेत भेजती है बाल पकना, दात हिलने लगना, आखों की रोसनी कम हो जाना, पैर लड़ खडाने लगना, जुवान लड़ खडाने लगना, चाम हलके पड़ जाना, ढेले पड़ जाना, सहभ करते हैं, सब मृत्यू का संकेत है, समल जाओ, कब आ जाए, कब आध हम के कोई पता नहीं, यह चे तुम बोरा गया हो पागल हो गया तुम दुनियादारी में लीन हो गया इसलिए धर्मराज की ख़बर को तुम नहीं जान रहे पर संकेत वो दे रहा है आगे साहिव करते हैं देख इत्रास मुखगव को मिलाई और जब अंतिम समय आ जाता है अचानक लगता है कि अब मौत खड़ी हो गई चारो और मृत्यू का पसारा है जहां देखो वहीं काल नजराने लगा जब अंतिम घड़ी आती है फिर काल ही काल नजराता है फिर दुख ही दुख पीड़ा ही पीड़ा साहिव करते हैं देख ही मुख गौ कुम हिलाई साहभ ने कहा कि अंत में जब मौत का दुख देखते हैं तो देहा भीमानी मनुश्य का मुख सुख जाता है अंत में जब हम मृत्यू को देखने लगते हैं तो अब तक तो हम देह अभिमान में थे संसारा अभिमान में थे पद के अभिमान में थे धन के अभिमान में थे देह रूप सौंदर्ज के अभिमान में थे परतिष्ठा के अभिमान में थे लेकिन जब सामने मृत्यू को देखते हैं तब अचानक लगता है ये तो लेने आ गई हम भूले हुए थे हम भरम में थे कि अभी लंबा जीना है देह के सौंदर्ज के साथ जीना है रूप के साथ जीना है धन के साथ जीना है, पद के साथ जीना है, परिवार पतनी के साथ जीना है पर मृत्यू को देखते ही देख ही तरह समुख को कुमिला जैसे ही हमने मृत्यू को सामने देखा और मृत्यू के समय के दुख को देखा तो अहंकार में पड़ा हुआ यह आदमी का चेहरा मलीन हो गया कुमिला गया साहिव ने कहा कि सच है अम्रित धोखे गव विश्खाई अब उस आदमी को लग रहा है अब जब मृत्यू सामने खड़ी हो गई मृत्यू का दुख चारोर खड़ा है मृत्यू खड़ी हुई का अर्थ है कि मृत्यू का अभास होने लगना और उस समय जो दुख हमें परतीत होता है कि सब छूट रहा है घर, धन, पद, परिवार, तन, सब छूट रहा है उस छूटने का जो दुख होता है क्योंकि हमने स्वयम को जाना नहीं संतिजन कहते हैं कि जो आदमी देह के अभिमान में पड़ा रहा जो आदमी धन के पीछे भागता रहा मृत्यू के समय बड़ा कश्ट होता है उसे अपनों का छूटने का इतना भैंकर कश्ट होता है कि वो कश्ट बहुत अनुमान नहीं लगा सकते उसकी आँखें गूमती रहती है चित बिचलित रहता है किसी देहा भिमानी अर्थाद विश्या सकती में लीन वेक्ती के मृत्यू के समय का द्रिश अब देखिए तो आप देख करके हत्पर भरा जाएंगे कि उसकी आँखें नाच रही है उसका चित स्थिर नहीं है उससे लग रहा है क्या हो रहा है पर सरीर लाचार है मृत्यू सामने खड़ी है उसके सामने बड़ो बड़ो का नहीं चलता बड़े बड़े धनपती बड़े बड़े करोड़पती भी वहाँ सिर जुका देते हैं कि कोई चारा नहीं चलता राजा हो, रंक हो धनी हो, गरीब हो कमजोर हो, बलसाली हो मृत्यू के सामने किसी का नहीं चलता वहाँ सब को सिर जुकाना पड़ता है शाहिब करते हैं हर किसी आदमी का जिसने जीवन में सिर्फ दुनियादारी में ही अपने को बिता दिया परपंच में बिता दिया मिथ्या अभिमान में बिता दिया वो मृत्यू आने के समय के दुख को, उस बिछुडने के दुख को देख नहीं पाता उसका पूरा चेहरा मलीन हो जाता और उस वक्त उसे लगता है जब चड़िया चुक गई खे, बहुत जगा साहिब संतों ने कहा, उस व्यक्ति को तब लगता है कि संसार को हमने अमरित समझा था, धन को हमने अमरित समझा था, अमरित मतलब जो मरेगा नहीं, जो छूटेगा नहीं, इस देह को अमरित समझा था, भोगों को अमरित समझा थ पर गव विष्खाई पर अमरित के धोखे में हम तो विष्खाते रहे जहर खाते रहे गुरु संत हमें सचेत किये हम जागे नहीं कितनी ऐसी सूचनाएं हमारे जीवन में आई कितने ऐसे संकेत हमारे जीवन में आई पर हम जागरित नहीं हो सके हम सचेत नहीं हो सके और हम जीवन भर विश्ष खाते रहे जहर पीते रहे लगा यह सब अमरित है पर उस अमरित के चकर में हम जहर खा गए अब हम क्या करें तो मानो संतजन जो जागरित कबिर साहब कर रहे हैं इसमें जो हमें सचेत कर रहे हैं जो हमें सावधान कर रहे हैं चाहिब कहते हैं कि चिंता मत करो यह जो जीव है यह जो आत्मा है यह मरती नहीं तुम्हारा सरीर छूट रहा है तुम जा रहे हो पाप कमा करके पर यह आत्मा को अगर जान लेते स्वैम को जान लेते तो पता चलता कि तुम्हारी तो कभी मृत्यु ही नहीं होगी मृत्यु तो शरीर की है तुम तो सदैव चेतन हो चिरंतन हो, चिनमय हो अंत में साहिब कहते हैं मैं सिर्जों मैं मारों, मैं जारों मैं खाऊं जल थल महियां रमी रहों, मोर निरंजननाँ मैं सिर्जों यह समस्त स्रिष्टी का कारण आत्मा ही तो कोई दूसरा नहीं आत्मा ना हो तो स्रिष्टी ही ना मैं सिर्जों मैं मारो मृत्यू का कारण भी आत्मा है सरीर से आत्मा निकल गई शरीर मर जाता है शरीर में आत्मा है तो जीवन है निकल गया तो मृत्य हो गया तो ये जीव कह रहा है आत्मा कह रहा है कि मैं सिर्जा हूँ मैं सिर्जन करता हूँ मैं ही स्रिष्टी का कारक हूँ मैं मार हूँ मैं निकल गया तो शरीर मर जाता है मैं ही मार देता हूँ मैं हूँ तो वो जिन्दा है, मैं नहीं हूँ तो मृत्यू के गोद में चला गया, शरीर पड़ा हो, आख नाख कान सब बढ़ियां हो, कोई कहेगा वो जिन्दा है, अगर आत्मा है तो वो जिन्दा है, आत्मा निकल गई तो बढ़ियां से बढ़ियां शरीर, चाहिए भी रहा हूं मैं ही काल स्वरूप सब को खा भी रहा हूं सब कुछ का स्रिष्टी में कारण विनास का भी कारण मनुष्य है स्रिजन का भी कारण मनुष्य है समस्त सहाइब ने कहा है पाप का भी कारण यह जीव है पुन्य का भी कारण यह जीव है धर्म का भी कारण यह जीव है अधर्म का भी कारण यह जीव है तो यह जीव कहता है कि मैं ही स्रिजन का कारण हूँ मैं ही सिरजता हूँ स्रिजन करता हूँ मैं ही मारता हूँ, मैं ही विनास्त करता हूँ जैसे कहा जाता है ब्रमा स्रिजन करता है विश्नु पालन करता है और शिव संगहार करता है शाहिब कहते हैं कि यह जीव ही समझो ब्रमा है यही स्रिष्टी का जन्म दाता है आत्मा है तो स्रिजन है यही पालन करता है धर्म में जीवन जीने लगा तो स्रिष्टी का हम पालन भी करते हैं धर्म का पालन कर लिए सत्य का पालन कर लिए तो अपना भी धर्म मार्क पर हैं दूसरों का भी धर्म का पालन सिखाते हैं मैं मारो मैं ही संसार का विनास भी कर रहा हूँ एक आदमी आखिराज जो दुनिया में इतना विनास है उसका कारण कौन है मनुश्य ही दूसरा इसका हमेशा भी समझ सकते हैं कि मैं ही तमाम बुराईयों का विनास भी करता हूँ मैं ही तमाम समस्याओं का विनास भी करता हूँ तो अच्छाई का कारण हम है तो बुराई का कारण भी हम है जो कुछ भी हो रहा है सब हम ही कर रहे हैं किसी ने कहा तुम हो कहा कहा जल्थल महिया रमीर हो कहा मुझे कहा कहा नहीं हूँ मैं कहां कहां नहीं, सब जगांगा, जल पर जितने भी जीव हैं, जल में, सब में मैं ही हैं, सब मुझ में ही हैं, आत्मा ही तो सब में हैं, सब में जीव ही तो हैं, सब में जीवन हैं, सब जीवन का कारण आत्मा ही हैं, और थल में अर्थात, जमीन पर जितने भी हैं, उसमें भी मैं ही, जल्थल महिया रमी रहू, सब में मैं हूँ, सब में आत्मा है, सब के जीवन का कारण मैं ही, मोर निरंजन ना हो, तो लोगों ने का भी तुम हो कौन फिर, तुम्हें हम क्या कहें, तो आत्मा क्या कहती है, मेरा नाम निरंजन है, अर्थार जो देखने में नहीं आ जिसे आखें देख नहीं सकती है बलकि जिसकी सत्ता में आखें देखती है उसे तु ब्रह्म जान जिसे कान सुन नहीं सकते बलकि जिसकी सत्ता में कान सुनते हैं उसे तु ब्रह्म जान आत्मा भी वही कह रहा है कि मुझे तुम देख नहीं पाओगे मेरी ही सत्ता में तुम देखते हो मुझे देखना कठी नहीं संसार की आँख से आत्मा को हम कैसे देखेंगे ज़रा सोचिए रात का समय हो तो क्या हम सुरज को देख सकते हैं है संभग सुर्ज को देखना हो तो हम सुर्ज के ही प्रकास में देख सकते हैं सुर्ज को देखने के लिए सुर्ज का प्रकास अर्था दिन का होना जरूरी है इसी तरह से चेतन को देखना है तो चेतन से ही देखा अनुभव किया जा सकता है इन जड़ आँखों से कोई उपाय नहीं है हम आँखों से तो जड़ को ही देखेंगे, संसार को ही देखेंगे तो आत्मा कहते हैं मुझे तुम देख नहीं पाओ वहाँ कि मेरे ही सहारे तुम देखते हो, मेरे ही सत्ता में तुम देखते हो सुरू में साहिब ने क्या कहा, तब बच्चियों जब रामे ही जानी पड़े हो, उन सब का कारण तुम हो, यह समस्त विष्टार का कारण तुम हो, बिनास का भी कारण तुम हो, विकास का भी कारण तुम हो, सिर्जन का कारण तुम हो, विध्वन्स का कारण तुम हो, और तुम कहीं एक लोता नहीं हो, समस्त शिर्ष्टी में तुम ही तो हो, हर में तुम हो, हर प्राणी में तुम हो और जब तुम्हारा कोई शरूप पूछता है तुम क्या कहे तो यह आत्मा कहती है मोर निरंजन ना हो, मैं निरंजन हो जो आँखों से न देखा जा सके वो शक्ति हूँ जिसके द्वारा तुम देख तो सकते हो संसार को पर संसार की सकती से तुम मुझे नहीं देख सकते है मुझे से तुम जगत को जानतो सकते हो पर जगत से तुम मुझे नहीं जान सकते इन कानों से तुम संसार को सुन सकते हो पर इससे तुम मुझे नहीं सुन सकते क्योंकि ये कान मेरी ही सक्ति से सुनते है तो सुर्ज के प्रकास में तुम सुर्ज को देख सकते हो पर सुर्ज के प्रकास से जो प्रकासित है उसके प्रकास में तुम सुर्ज को नहीं देख सकते चंद्रमा सुर्ज के प्रकास से प्रकासित है चंद्रमा का अपना प्रकास नहीं है वो सुर्ज के प्रकास से प्रकासित होता है लेकिन उसके प्रकास से हम चाहेंगे कि सुर्ज को देख लें नहीं देख पाएं सुर्ज के प्रकास से हम चंद्रमा को देख रहें रात में जो चंद्रमा हमें चमकता है वो सुर्ज का ही प्रकास है साहभ यहीत कहते हैं कि यह आत्मा को देखना है तो संसार के बिवस्थाओं से नहीं देख सकते जड़ आँखों से नहीं देख सकते कान से सुन नहीं सकते बलकि जब इन सभी शरीर भाव से, संसार भाव से, उपर उठेंगे जड़ द्रिश्चों का त्याग करके जब हम धीरे धीरे चेतन में लोटेंगे तो हम स्वयम के अनभूती कर सकते हैं, स्वयम के होने का एहसास कर सकते हैं, अनभाव कर सकते हैं खुद ही खुद को कैसे देखेंगे? मैं खुद को कैसे देखू अपने दाएं हाथ से ही दाएं हाथ को कैसे पकड़ा जा सकता इसी आँख से इसी आँख को कैसे देखा जा सकता इसी तरह साहिब कहते हैं कि यह आत्मा सब को देखने वाला है यह आत्मा शरीर को शक्ती देने वाला है ये आत्मा आखों से जगत को देखने वाला है, कान से सुनने वाला है, कान से तुम इसे नहीं सुन सकते, तो इसलिए शाहिव अंत में कहते हैं कि मोर निरंजन ना हो, ये आत्मा ही निरंजन है, अर्थात अद्रिश्य है, जिसे देखा ना जा सके, अद्रिश्य शक्ति, ब्र कि संसार में भैंकर दुख है, बीड़ा है, कस्ट है. तो लोगों ने कहा बच्चें कैसे साइव, ने कहा राम को जानो, अपने सुरूप को जानो, अपने चेतन को जानो, मैं कौन हूँ, ये जानो. और अगर राम को तुमने जान लिया राम को जान करके तुम युकती पुरुवक चलने लगे संसार में विशार पुरुवक चलने लगे तो भंदा नहीं पढ़े गए विश्य सक्ती का, अविध्या का, माया का, ग्यानता का संसार की कोई भी इबादाएं तुम्हें बांधे की नहीं कोई भी दुख तुम्हें दुखी नहीं कर सकता कोई भी कश्ट तुम्हें कश्ट नहीं दे सकता संसार तुम्हें सपर्सी नहीं कर सकता जिस दिन आदमी या जान लेता है कि मैं चेतन हूँ आतमा हूँ तो साहिब करते हैं फिर मृत्यू भी तुम्हें छू नहीं सकते मृत्यू की पहुँच तुम्हारे शरीर तक है तुम तक नहीं इसलिए हम सब को भी विश्या सक्ती से मुक्त होकर संसारा सक्ती से मुक्त होकर मिथ्या देहा विमान से मुक्त होकर अपने राम को जानना है अर्थात स्वेम को जानना है मैं कौन हूँ यह जानना है क्योंकि जब हम मैं कौन हूँ यह जान लेते हैं तो तमाम दुखों से हम छूट जाते हैं संसार में जो भी दुख है, जो भी बीड़ा है, जो भी अशान्ती है, उसका कारण यह है कि हम बहिर्मुख हो गये हैं, हमारी विर्ति बहिर्मुख हो गयी, हमारा मन बहिर्मुख हो गया, हम बाहर सुख की तलास कर रहे हैं, हम बाहर शान्ती की तलास कर रहे हैं साहब कर तेन झाल झाल